दोस्तों आज है 29 नवंबर 2023 बाजार में आज बहुत ही बढ़िया रैली देखने को मिला, जहां पे निफ्टी 50 क्लोजिंग दिया सीधा सीधा 20,000 के फिर से एक और बार ऊपर आके बीस हज़ार छियानवे पॉइंट पे लगभग 1.04% तेजी के साथ। अब सवाल यह है कि कल एक्सपायरी के दिन यानी 30 नवंबर क्या होगा, जानेंगे इस वीडियो पे। साथ में ग्लोबल मार्केट का हालचाल, share market से रिलेटेड बहुत सारे इंपॉर्टेंट अपडेट्स, एफआईएसडीएस का डेटा और मोस्ट इंपॉर्टेंट पार्ट कल मार्केट प्रेडिक्शन। तो रिक्वेस्ट करूंगा सबको प्लीज वीडियो को बिना स्किप के पूरा अंत तक जरूर देखना। शुरुआत करेंगे मार्केट एनालिस्ट द्वारा क्या मेंशन किया, आइए देख लेते हैं। तो दोस्तों आज एज सच कोई बहुत बड़ा स्टेटमेंट नहीं आया कि हाँ ये सपोर्ट लेवल है या ये रेजिस्टेंस लेवल है। फिलहाल आज जो लेवल पे क्लोजिंग दिया उसके बारे में थोड़ा बहुत यहाँ पे डिस्कस किया, जैसे कि आज बीस हज़ार के ऊपर आके क्लोजिंग दिया तो यहाँ पे एक अच्छा सपोर्ट बन सकता है। एनीवे तो हम आगे बढ़ेंगे नेक्स्ट न्यूज़ की तरफ। तो आप देख सकते हो आज मार्केट में जैसे एकदम से रैली देखने को मिला, मिड कैप में भी रैली था, स्मॉल कैप में भी रैली था, ब्लू चिप में भी रैली था, लार्ज कैप में भी रैली था। उसके साथ साथ इंडियन मार्केट का जो ओवरऑल वैल्यूएशन, पहली बात दोस्तों 4 ट्रिलियन डॉलर क्रॉस कर चुका है। जैसे कि आप देख सकते हो ये है न्यूज़ की headline, Indian markets hit historic 4 trillion dollar market cap milestone for the first time, जो कि बहुत बड़ी बात है, बहुत बड़ी अचीवमेंट दोस्तों। अब हम बात करेंगे नेक्स्ट, इतने सारे अच्छी अब खबर के बीच में एक थोड़ा सा सैड न्यूज़ भी है। One of the greatest investor Charlie Munger sir की दोस्तों देहांत हुआ है 28 तारीख को। तो कामना करूंगा भगवान उनकी आत्मा को शांति दे। इसी कामना के साथ हम आगे बढ़ेंगे नेक्स्ट न्यूज़ की तरफ। नेक्स्ट न्यूज़ दोस्तों, यहाँ पे बैंक ऑफ बड़ौदा ने बॉन्ड्स इशू किया 5000 करोड़ का, जो कि ओपन होगा कल यानी 30 नवंबर के दिन। अब जैसे कि आपको मालूम है बॉन्ड्स हमेशा जो कंपनी या बैंक्स की प्रेजेंट वैल्यूएशन चलता है उसके ऊपर ही सेल किया जाता है, जिसके कारण कल दोस्तों हो सकता है बैंक ऑफ बड़ौदा की शेयर में काफ़ी जंप भी देखने का पूरा पूरा चांस है। ठीक है, तो कल दोस्तों ये इशू ओपन होगा। नेक्स्ट अगर हम बात करें NSE and BSE grant approval to ICICI bank for delisting ICICI securities share. जैसे कि आपको मालूम है आईसीआईसीआई बैंक का एक सब्सिडरी कंपनी है आईसीआईसीआई सिक्योरिटीज। तो आईसीआईसीआई सिक्योरिटीज दोस्तों बहुत जल्द लिस्ट होने जा रहा है और एक्सचेंज द्वारा उसको अप्रूवल भी दे दिया गया है। कब होगा, क्या प्राइस बैंड, वो तो फिलहाल डिस्क्लोज नहीं किया, वो आगे चल के आपको मालूम पड़ेगा। फिलहाल इतना जान लीजिए आईसीआईसीआई सिक्योरिटीज कभी भी यहाँ पे डीलिस्ट हो सकता है। तो कल दोस्तों I think कि आईसीआईसीआई सिक्योरिटीज की शेयर में एक अच्छा जंप होने का चांस है। आप पूछोगे कैसे, क्यों? क्योंकि जब कोई कंपनी डीलिस्ट होता है मार्केट में, वो हमेशा प्रीमियम वैल्यूएशन पे ही जो शेयर है उसको खरीद लेते हैं। सपोज आप बोल सकते हैं एक टाइप का बाईबैक टाइप। बाईबैक हमें क्या देखा कि प्रोमोटर ग्रुप जो है बाईबैक करता है, प्रीमियम वैल्यूएशन पे करता है। ठीक सेम टू सेम जब कोई कंपनी की यहाँ पे डिलिस्ट होता है मार्केट से, उसका जो प्रमोटर ग्रुप, जैसे कि आईसीआईसीआई सिक्योरिटीज़ का प्रमोटर कौन है, ऑब्वियसली आईसीआईसीआई बैंक, वो जब इसको डीलिस्ट करेगा तो बाजार में जितने भी शेयर्स रहेगा उसको हमेशा प्रीमियम वैल्यूएशन पे खरीदना पड़ता है, ठीक है। तो ये एक बहुत अच्छी अपडेट है खास करके आईसीआईसीआई सिक्योरिटीज़ की शेयर होल्डर के लिए। अब देखना ही होगा कि कल बाजार में कैसे इंपैक्ट आता है, वो तो कल मालूम पड़ेगा। Next important update, Tata power की शेयर होल्डर के भी काफ़ी अच्छी update, Tata power to start work on two pumped hydro project in Maharashtra by mid 2024। तो यहाँ पे बहुत बड़े दो इंपॉर्टेंट प्रोजेक्ट के ऊपर दोस्तों बहुत जल्द कंपनी काम शुरू करेगा। मिड 2024 यहाँ पे डेट भी डिस्क्लोज कर दिया। तो आई थिंक आज की डेट पे शेयर में एक अच्छा जंप भी देखने को मिला। और देखा जाए तो देखिए शेयर आज एक बहुत इंपॉर्टेंट लेवल के आसपास है, दो सौ पचहत्तर रुपये का लेवल। यहाँ पे मैं जो चार्ट पैटर्न ओपन नहीं किया, फिर भी मैं आपको ऊपर से बोल रहा हूँ, समझाने कोशिश कर रहा हूँ, क्योंकि 275 अगर आप देखोगे लास्ट एक साल का मतलब फिफ्टी टू वीक्स का हाई है, तो ये लेवल अगर ब्रेक किया उसके बाद दोस्तों डेफिनेटली शेयर कोशिश करेगा अपना ऑल टाइम हाई जो कि अप्रैल 2022 में टच किया था उसके आसपास जाने के लिए, ठीक है। तो इमीडिएट मैं बोलूँगा बाई करने से बचे, क्योंकि शेयर ऑलरेडी पीक में पहुंच चुका है। अगर शेयर नीचे लेवल पे मिलता है जरूर बाई कीजिए। अगर शेयर 275 का लेवल ब्रेक करके ऊपर स्टेबल हो जाता है, सपोज 277 80 के आसपास स्टेबल हो जाता है, वहाँ पे सस्टेन कर जाता है, मेरे बात को ध्यान से सुनना, तब जाके आप चाहते हो इसमें इन्वेस्ट कर सकते हो। अच्छा, अब देख लेते हैं नेक्स्ट इंपॉर्टेंट अपडेट। अच्छा, ग्लोबल मार्केट, ग्लोबल मार्केट दोस्तों काफ़ी वॉलेटाइल है, जैसे कि आप देख सकते हो अभी यूएस मार्केट में समय हुआ है ग्यारह बज के उनसाठ मिनट, यानी अप्रॉक्सीमेटली दोपहर बारह बजे के आसपास। फिलहाल डाउ जोन्स देखिए काफ़ी वॉलेटिलिटी के साथ ट्रेड कर रहा है, शुरू में एकदम से ऊपर फिर नीचे, कभी ऊपर कभी नीचे, फिलहाल 0.13% ऊपर पहुंच चुका है। बाकी बात करें नैस्डैक कंपोजिट, जिसके अंदर आपका most of the tech sector, IT sector listed है। नैस्डैक में भी शुरू में देखिए काफ़ी ऊपर ओपन होने के बाद एकदम से ड्रॉप देखने को मिला, कुछ मिनटों के लिए नेगेटिव भी पहुंचा। तो उसके पीछे एक बहुत बड़ा रीज़न देखिए, आज एक बहुत इंपॉर्टेंट डेटा आउट हुआ। जैसे कि मैं आज दिन का पहले वाली वीडियो में मेंशन किया था कि आज एक बहुत बड़ा इंपॉर्टेंट डेटा आउट होगा, वह यूएस का जीडीपी का सेकेंड एस्टिमेट डेटा। इसका मतलब क्या? इसका मतलब ये है कि देखिए ये जीडीपी नहीं है, मतलब ऑफिशियल, मतलब ऑफिशियल जो जीडीपी है वो नहीं है, बट ये ऑफिशियली जो एक एस्टिमेट डेटा, जैसे कि होता है ना, सपोज इंडिया का जीडीपी आउट होने से पहले आरबीआई के द्वारा एक फोरकास्ट किया जाता है, सपोज ये वही फोरकास्ट है, ठीक है। तो पहली बार हमने देखा था जो प्रीवियस एस्टिमेट आया था यहाँ पे यूएस ऑफिशियल की तरफ से, वो था 4.9%। इस बार देखिए US GDP growth expand at annual rate of 5.2%। तो इस बार जो सेकेंड uh, एस्टिमेट आया उसमें हमें पाया गया है कि जो प्रीवियस फोरकास्ट था उससे ज़्यादा, मतलब इस बार होने का चांस है क्वार्टर थ्री का, जो कि जीडीपी ग्रोथ। अब देखिए वो तो आपको नेक्स्ट ट्रेडिंग वीक में मालूम पड़ेगा कि एक्चुअल जीडीपी ग्रोथ कितना है। फिलहाल इतना जान लीजिए कि वहाँ पे अगर इकोनॉमी में कुछ ना कुछ अच्छा हुआ, इन्फ्लेशन रिड्यूस हुआ, उसका डायरेक्टली इंपैक्ट दोस्तों इंडियन मार्केट में तो देखने को मिलेगा, खास करके आईटी स्टॉक्स के अंदर जरूर आपको देखने को मिलेगा। साथ ही साथ यूएस की 10 साल की बॉन्ड यील्ड के अंदर भी थोड़ा बहुत कमजोरी देखने को मिला, जो कि अच्छी बात है। जैसे कि आप देख सकते हो स्क्रीन के ऊपर 0.76% ड्रॉप हो चुका है।
बट ब्रेंट क्रूड की प्राइस काफ़ी वॉलेटाइल है और इसके पीछे एक बहुत बड़ा वजह दोस्तों कल कल क्या है, कल थर्टीथ नवंबर, राइट, थर्टीथ नवंबर दोस्तों कल ओपेक प्लस की मीटिंग है। ओपेक प्लस की मीटिंग मतलब जो भी यहाँ पे मिडिल ईस्टर्न कंट्रीज है ओपेक और उसके साथ साथ प्लस मतलब रशिया, इनको मिला के ओपेक प्लस। तो जिसके कारण ऑयल प्राइस दोस्तों कल बहुत ज़्यादा फ्लक्चुएट कर सकता है। तो जिस बेस मैं बोलूँगा खास करके ओ टू सी बिजनेस के ऊपर काम करता है ऐसे जो सारी कंपनी, उसके ऊपर खास तौर से नज़र होना चाहिए आपका, जैसे कि रिलायंस हो सकता है, बीपीसीएल हो सकता है, आपके एचपीसीएल हो सकता है, ठीक है। तो ये सारी कंपनी के ऊपर आपका खास तौर से कल नजर होना चाहिए क्योंकि बहुत ज़्यादा फ्लक्चुएट कर सकता है। Next important update Wipro limited ADR के अंदर भी आप देख सकते हो, आज तो ऑब्वियसली बहुत ज़्यादा तेज़ी था विप्रो की शेयर के अंदर और एकदम जिस वजह से एकदम से गैप ओपनिंग होने के बाद थोड़ा बहुत हमें ड्रॉप देखने को मिला because of US market. Next अगर हम बात करें Infosys लिमिटेड एडीआर भी आप देख सकते हो काफ़ी ऊपर, मतलब गैप ओपनिंग होने के बाद एकदम से नीचे की तरफ मूव किया, फिलहाल ऊपर फिर देखिए नीचे अभी एकदम से फ्लैट ट्रेड करा, मतलब ना कोई बहुत बड़ा तेज़ी ना कोई बहुत बड़ा गिरावट, जैसे कि आप देख सकते हो स्क्रीन के ऊपर। नेक्स्ट इंपॉर्टेंट अपडेट दोस्तों, एचडीएफसी बैंक का जो एडीआर वर्जन यहाँ पे आप देख सकते हो ऑलमोस्ट डेढ़ परसेंट ऊपर पहुंच चुका है because of bank Nifty आज भी काफ़ी अच्छा मूव किया था। साथ ही साथ आईसीआईसीआई बैंक की शेयर जो एडीआर वर्जन है वहाँ पे भी 1.28% ऊपर पहुंच चुका है because of bank Nifty. आज इंडियन मार्केट में भी ये सारे बैंक्स काफ़ी अच्छा परफॉर्म किया। नेक्स्ट इंपॉर्टेंट अपडेट दोस्तों गिफ्ट निफ्टी। तो देखिए गिफ्ट निफ्टी अभी फिलहाल थोड़ा बहुत ऊपर नीचे चल रहा है, मैं आपको एक बार जूम करके दिखाता हूँ। ये देखिए गिफ्ट निफ्टी का अपडेट है, ये देख लीजिए बीस हज़ार एक सौ चौंतीस पॉइंट पे ट्रेड कर रहा है। बीस हज़ार एक सौ चौंतीस मतलब आज जहाँ पे निफ्टी फिफ्टी क्लोजिंग दिया था बीस हज़ार छियानवे, उससे लगभग देखा जाए चालीस पॉइंट के आसपास, अराउंड फोर्टी पॉइंट्स ऊपर ट्रेड कर रहा है। तो कल दोस्तों वैसे ही एक्सपायरी है, ध्यान से सुनना, कल एक तो निफ्टी फिफ्टी की एक्सपायरी है, मंथली एक्सपायरी है, ऊपर से बैंक निफ्टी का भी मंथली एक्सपायरी है। उसके साथ साथ निफ्टी फिफ्टी देखते देखते देखिए अपने ऑल टाइम हाई के आसपास भी पहुंच चुका। तो जिस वजह से कल मार्केट आई थिंक थोड़ा तो तोड़ेगा मरोड़ेगा, कभी ना कभी होगा, मतलब थोड़ा बहुत यहाँ पे ऊपर नीचे आपको देखने का पूरा पूरा चांस है। खैर वो तो हम बात करेंगे मार्केट प्रेडिक्शन वाला पार्ट पे, फिलहाल देख लेते हैं एफ I S का डेटा। बट उसके पहले दोस्तों अगर आपको वीडियो अभी तक अच्छा लगा, इन्फॉर्मेटिव लगा, प्लीज़ वीडियो को लाइक करना, साथ में चैनल को भी सब्सक्राइब करके जरूर रखना इस टाइप की इन्फॉर्मेटिव वीडियो हर रोज़ पाने के लिए। तो दोस्तों एफ I S ने आज परचेस तो जरूर किया, बट ज़्यादा अमाउंट का नहीं। टोटल नेट वैल्यू की बात करें 71 करोड़ के आसपास आज टोटल एफ I S ने परचेस किया इंडियन मार्केट में। डी I S ने आज काफ़ी ज़्यादा परचेस किया, लगभग 2360 करोड़ के आसपास शेयर परचेस किया डी I S द्वारा। बाकी देखिए इसराइल और हमास की तरफ से कोई बहुत इंपॉर्टेंट अपडेट्स तो फिलहाल नहीं आ रहा है, वही हॉस्टेज रिलीज का काम चल रहा है, प्रक्रिया चल रहा है, जिसके कारण टी ए थर्टी फाइव जो कि इसराइली टॉप इंडेक्स है उसमें काफ़ी अच्छा मूवमेंट भी देखने को मिला, कल भी था आज भी था, 0.83% ऊपर फिलहाल क्लोज हो चुका है। अब चलिए दोस्तों मैं आपको सीधा सीधा मार्केट प्रेडिक्शन वाला पार्ट उसके ऊपर लेके चलता हूँ। तो अभी आपके सामने मैंने ओपन कर लिया निफ्टी फिफ्टी के लास्ट तीन महीने की कैंडलस्टिक चार्ट पैटर्न। तो जैसे कि आप देख सकते हो निफ्टी फिफ्टी आज से लगभग ढाई महीने पहले मतलब सितंबर की सेकेंड वीक पे अपना ऑल टाइम हाई टच किया था। कितने पॉइंट पे मैं आपको लिख के देता हूँ, वो हो गया आपका दो क्या बोलते हैं बाई बीस हज़ार दो सौ बाईस पॉइंट पे, ठीक है। उसके बाद लगातार ड्रॉप हुआ, बहुत नीचे पहुंचा, आज कहीं ना कहीं देखते देखते अपने पुराने हाई के आसपास पहुंच चुका है। तो दोस्तों ये सवाल मैं आपसे पूछ रहा हूँ, आपको क्या लगता है कि कल क्या होगा? क्योंकि कल बहुत वाइटल डे है, ये भी आपको भूलना नहीं चाहिए। कल एक्सपायरी है, मैं बार बार बोल रहा हूँ, एक्सपायरी के दिन मार्केट थोड़ा बेरिश भी होता है, थोड़ा बहुत वॉलेटाइल भी चलता है। बट कल मुझे लग रहा है कि निफ्टी फिफ्टी हो सकता है कि बीस हज़ार दो सौ में अगर पहुंच गया ना, उसके बाद थोड़ा बहुत नीचे की तरफ मूव भी कर सकता है, एक पॉसिबल चांस है, क्योंकि इमीडिएट यहाँ पे ब्रेक कर पाना थोड़ा सा टफ रहेगा। इसके पीछे रीज़न ये भी है क्योंकि तीन तारीख दोस्तों चुनाव का रिजल्ट है, याद होगा आपको, अभी बहुत सारे स्टेट्स में चुनाव चल रहा है, तो उसके पहले आई थिंक मार्केट थोड़ा बहुत पॉज होने की कोशिश करेगा, क्योंकि चुनाव का रिजल्ट तीन तारीख है रविवार के दिन, तो उसके पहले थर्सडे और फ्राइडे आई थिंक इसके नीचे ही रहने की कोशिश करेगा। चुनाव के ऊपर रिजल्ट के ऊपर बेस करके आई थिंक मार्केट ऊपर की तरफ मूव करेगा। तो ऐसे में देखिए कुछ इंपॉर्टेंट लेवल्स मैं आपको मेंशन करता हूँ। ऑब्वियसली ऊपर की तरफ रेजिस्टेंस मतलब एक ही लेवल है, वही उसका ऑल टाइम हाई। नीचे की तरफ बात करें इमीडिएट जो इंपॉर्टेंट सपोर्ट लेवल है वह सबसे पहले तो हो गया बीस हज़ार का लेवल, क्योंकि बहुत महीने बाद फिर से इसको ब्रेक किया। दूसरा जो इंपॉर्टेंट सपोर्ट लेवल उसका जो आप देख सकते हैं यहाँ पे ट्वेंटी डेज़ की ई एम ए ब्लू कलर का लाइन जिसका नंबर निकल कर अप्रॉक्सीमेटली उन्नीस हज़ार नौ सौ के आसपास, ठीक है। ये कुछ दो इंपॉर्टेंट लेवल हो गया। बट कल दोस्तों बैंक निफ्टी के लिए भी काफ़ी टफ मैं बोलूँगा होने जा रहा है, क्योंकि बैंक निफ्टी एक ऐसे पोजीशन पे आज क्लोजिंग दिया जहाँ पे ये देखिए ये जो लेवल्स है ऑलमोस्ट ढाई महीने से बैंक निफ्टी यहाँ पे ही रेजिस्टेंस मिला था। तो कल देखिए बैंक निफ्टी अगर चौवालीस हज़ार छः सौ ये जो लेवल है इसको अगर ब्रेक करके ऊपर पहुंच गया तो अच्छा खासा मूव देगा, अदरवाइज नीचे की तरफ थोड़ा बहुत वॉलेटाइल भी हो सकता है। ये दोस्तों कुछ इंपॉर्टेंट लेवल्स था जो कि आपके साथ मैं शेयर किया। तो फिलहाल कोई अपडेट्स मतलब आपको कोई डाउट्स हैं कमेंट के थ्रू पूछना। इस वीडियो को वाइंड अप करता हूँ, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो पे, तब तक के लिए टेक केयर, बाय बाय, जय हिंद।